Amazon AI के थ्रू जो भी डिस्क्रिप्शन आता है उससे आपका अकाउंट suspended हो सकता है। रिसेंटली अमेज़ॉन ने बहुत कुछ चेंज करा है अपना जीटीआईएन पैटर्न, प्लस उसके अलावा जब आप लिस्टिंग करने जाते हैं तो अलग आपको एक फॉर्मेट दिया जाता है जहाँ पे आपको एआई के थ्रू आप प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन अमेज़ॉन खुद लिख के दे देता है वहाँ पे, यानी कि ऑटोमेटिकली वो ग्रैप्स कर लेता है डिस्क्रिप्शन और फिर वो जो है आपको दिखाता है कि ये ये डिस्क्रिप्शन आया है। ये अमेज़ॉन का लिस्टिंग पेज है जहाँ पे हम प्रोडक्ट लिस्ट करने जाते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कि आप इमेज अपलोड करके कंटेंट जनरेट कर सकते हैं, यानी कि जो प्रोडक्ट आपको अपलोड करना है उससे रिलेटेड डिस्क्रिप्शन वगैरह अमेज़ॉन दे देगा। तो मैं शर्ट का एग्जांपल लेता हूँ। मैंने शर्ट अपलोड करी यहाँ पे और जब मैं इसको अपलोड करके यहाँ पे जनरेट करता हूँ तो इसका जो डिस्क्रिप्शन है, जो इसका टाइटल वगैरह है, वो सब कुछ अमेज़ॉन यहाँ पे दे देता है। देखिए जैसे यहाँ पे लिख दिया ये मेडिवल मैन स्लिम शर्ट्स, यानी कि ये मेरा ब्रांड भी हो गया और ये जो है प्रोडक्ट मैंने अपलोड कर रहा हूँ इसके हिसाब से, अमेज़ॉन के हिसाब से, जबकि मेरे हिसाब से ये प्रोडक्ट मेरे ब्रांड का है, प्लस जो शर्ट है वो स्लिम नहीं है, रेगुलर शर्ट है। तो पहली चीज़ तो यही गलती हो गई। अब मैं आगे चलता हूँ, जैसे मैं सपोज़ कंफर्म कर देता हूँ इसको। अभी हम, हम ये मानते हैं कि नए सेलर्स को ये एक यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, उन्हें समझ में नहीं आता कि एक्चुअली में ये कंफर्म करना चाहिए नहीं चाहिए। पहली बात तो कैटेगरी यहाँ पे गलत है, T shirt, polo T shirt, product मेरा कुछ और है, डिस्क्रिप्शन ये कुछ और बना के दे रहा है, प्लस जो इसमें बुलेट पॉइंट है जो कस्टमर जिससे अट्रैक्ट होता है वो भी मेरे हिसाब से नहीं है, क्योंकि ये प्रोडक्ट जो है मेरा कॉटन का नहीं है, मेरा मिक्स है। वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि हाई क्वालिटी फैब्रिक कॉटन। तो ये चीज़ जो है ना इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे हम जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं उसके हिसाब से डिस्क्रिप्शन अमेज़ॉन कभी नहीं दे पाएगा, क्योंकि अमेज़ॉन को पता नहीं है। अमेज़ॉन सिर्फ एक इमेज देख रहा है, इमेज के थ्रू आपको डिस्क्रिप्शन दे दे रहा है लिख के। अब आपको यहाँ पे चेक करना है। इवन बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट देखे गए हैं जो अपलोड करता हूँ मैं, उसमें अगर मैं जनरेट कंटेंट करता हूँ यहाँ से अमेज़ॉन की तरफ से तो वो मेड इन यूएसए दिखाता है, जबकि वो मेड इन इंडिया है। तो ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे नए सेलर्स गड़बड़ी ना करें, इस चीज़ को देखें। अगर आप कंटेंट जनरेट कर रहे हैं तो उसको वेरीफाई करिए कि आपके प्रोडक्ट से एग्जैक्टली मैच हो रहा है या नहीं, वरना जनरेट ना करें, खुद से लिखें जैसा मैं बताता हूँ ट्रेनिंग में। तो ये मेरे प्रोडक्ट की इमेज है, सिर्फ एक इमेज से अमेज़ॉन ने इतना कुछ मुझे दे दिया कि ये ये चीज़ है आपके हिसाब से। अब यहाँ पे मेरे हिसाब से मैं अगर सीरियसली बोलूँ तो मेरा प्रोडक्ट जो है वो मिक्स है, कॉटन का नहीं है। इसके अलावा जो स्लिम फिट डिज़ाइन लिख रखा है वो स्लिम फिट डिज़ाइन नहीं है, ये मेरा रेगुलर डिज़ाइन है। तो ये प्रोडक्ट जो है मेरे हिसाब से अमेज़ॉन के हिसाब से अलग है और मेरे हिसाब से अलग है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि देखिए जो भी प्रोडक्ट आप अपलोड करें वहाँ पे आपको ये वेरीफाई करना ज़रूरी है कि भाई जो प्रोडक्ट आप अपलोड कर रहे हैं वो एग्जैक्टली वैसी आ रहा है या नहीं आ रहा है उसका डिस्क्रिप्शन, क्योंकि यहाँ पे हम अपलोड तो कर देते हैं और जब प्रोडक्ट बिकता है तो जब ये प्रोडक्ट कस्टमर देखेगा तो कस्टमर कहेगा मैंने तो यहाँ पर रेगुलर मंगाई थी मुझे स्लिम फिट मिली, या स्लिम फिट मंगाई थी मुझे रेगुलर मिली शर्ट।
इसके अलावा मैंने कलर ऐसा देखा था, कलर लिखा हुआ था ये, तो ये एक मेजर प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से आपको रिटर्न ज़्यादा आएंगे और फिर आपका जो बिजनेस है वो एक्चुअली में इफेक्टेड होगा और अमेज़ॉन पे आपकी परफॉर्मेंस डाउन होगी, जिसकी वजह से आपका अकाउंट भी सस्पेंड हो सकता है। मोर और लेस कस्टमर कई बार यहाँ पे जो है ये भी कह देते हैं कि प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन मैच नहीं कर रहा वेबसाइट से, तो ये एक इशू होता है जिसकी वजह से अमेज़ॉन एक्शन लेता है और आपका लिस्टिंग डीएक्टिवेट हो जाती है, या ज़्यादा प्रोडक्ट में देखता है तो अमेज़ॉन आपका अकाउंट भी सस्पेंड कर देता है।